कोकीज या बिस्किट किसे पसंद नहीं होते और उसमें भी चॉकलेट बिस्किट तो सबी बच्चों की फेवरेट होते हैं हलो वियर्स, वेलकम टू नाइलियन मॉम तो आज मैं आपसे शेर करने जारी हो कोकीज की एक ऐसी रेसिपी जो खाने में जितने यामी और टेस्टी हैं आपके लिए उतने ही हैल्दी और न्यूटीशियस भी है क्योंकि आज हम इसे मैदे सेना बना कर बना रहे हैं नॉमल गीहूं के आटे से और इसका एक और प्लस पॉइंट यह है कि अगर आपके पास अवन नहीं है तो आप उसके बिना भी इसे गैस पर कूकर या कड़ाई में छेटबट बना सकती हैं अगर आपको भी मेरी आज की रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी आटा चॉप्लेट को किस बनाने के लिए सबसे पहले आई हैम इसका डो रेड़ी कर लेते हैं इसके लिए एक साफ mixing bowl में सबसे पहले मैं add कर रही हूँ 3-4 cup या फिर पोना cup के करीब देसी घी आप यहाँ पर खी की जगा butter का भी यूज कर सकती हैं और ध्यान रखिया कि इस खी को हमें normal room temperature पर ही लेना है इसे melt करके हमें यहाँ पर यूज नहीं करना है इसके साथ ही इसमें add कर रही हूँ 1 cup powdered sugar अगर आपके पास powdered sugar नहीं है तो आप अपनी normal sugar को mixi में चला ले वो powdered sugar बन जाएगी आप यहाँ पर sugar की quantity को अपने taste की recording कम और जादा कर ले अब इस खी और powdered sugar को हमें इतना जादा ब्लेंड करना है इतना जादा विस्क करना है कि जब तक यह पफी और क्रीमी ना हो जाए इसे अच्छे से mix करने के लिए आप spatula, whisker या फिर electronic blender किसी कभी यूज कर सकती है जिससे भी आप comfortable हूँ इसके लिए आपको hardly चार से पांच मिनट लगेंगे और इसे चार से पांच मिनट के बाद अच्छे से बीट करने के बाद अच्छे से ब्लेंड करने के बाद आप देखेंगे कि यह पफी और एक क्रीमी फॉर्म में आ चुका है अब इस मिक्स्चर को हम साइड में रख देंगे अब एक सेपरेट बाउल में हम एक चलनी लगाएंगे और उसमें हम डालेंगे एक कप नॉमल गेहूं का आटा यहां पर आप गेहूं के आटे की जगा पर मैदे का भी यूज कर सकती है लेकिन अगर ये गेहूं के आटे से इतनी हेल्दी और यामी बन सकती है तो क्यों ना मैदे का वाइड किया जाए इसके साथ ही में एड कर रही हूं हाफ कप बेसन दो से तीन टेबल स्पून नॉमल रवा या फिसूजी इससे कोकिस का टेस्स का अफी अच्छा आता है इसके बार में एड कर यह चोटा टेबल स आप माटेश साधी किस ऑ़ोग करें और वोड़ मिक्स्चर में एड करी और इसका तोहरा तोहचे से में मिक्सक्रों में ऐसका भी बनाने में प्रॉब्लम डाइस कोई भी कि इसमें और अट कर बissements करें या फिर थोड़ा सा वां मिलक कर ली पर थोड़ा सा थोड़ा से पॉर बस इसको डो फोम मेलाना है ताकि हम इसे बॉल्स बना इसकी कुकी बना सब्सक्राइब अब हमारा यह जो मिक्सचर है को की बनाने के लिए रड़ी हो चुका है अब इस तरह से हम कोई स्पून या फिर कोई कड़्ची लेकर उसे थोड़ा सा इस मिक्सचर का पॉर्षिन डाल इसके लिए आप इसका थोड़ा सा पोर्षिन अपने हाथ में इस तरह से लेते हुए उसे हलके से प्रेस करते हुए उसे हलके से रोल करते हुए इस एक बॉल की शेप देदे अगर इसमें थोड़े से पैक साते हैं तो इसमें टेंच लेने की बात नहीं है क्योंकि हमने इस आज मैं आपको इसको बेक करना बताऊँगी एक तो आवन में और एक बिना ऑवन गैस पर थाले हम इसे अप्समें बेक्षिन में इसके लिए मैं ले रही हूँ बेकिंग ट्रे और इसमें आपको डिरेक्ट कुकीस को नहीं रखना है उसके लिए आप इसके ऊपर पहले या फ यहां पर भी आपको ध्यान रखना होगा कि आप सारी कुकी इसको बहुत पास-पास ना रखें उसे थोड़े-थोड़े से ग्याप पर रखें क्योंकि इने बेक खुने के लिए थोड़े-थोड़े से केशु गार्निश कर रही हूं इसके लिए अपनी मन पसंद का कोई भी करनिश कर सकती हैं कि अपने बेक करने के लिए अपने अवन या फे कन्वेक्शन जिसमें भी आप बना रही हैं उसे दस मिनट के लिए 180 डिग्री पर पहले प्रीट कर ले तो यहां पर मैंने अपने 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 को पहले ही दस मिनट के लिए प्रीट कर लिया था अब मैं इसमें 180 degree temperature set कर इसे 20-22 मिनट के लिए बेक करने के लिए डाल दूंगी. यहां पर अभ्धान रखें कि हर अवन और कन्वेक्शन की सेटिंग्स अलग अलग होती है और अलग अलग बैंद के होते हैं. इसको बेक करने में थोड़ा सा कम या जादा टाइम लग सकता है तो जब तक हमारी कुकिस अवन में बेक हो रहे हैं उसके साथी में आपको इसको गैस पर बनाना भी बता देती हूँ इसके लिए सबसे पहले गैस पर एक कढ़ाई या फिर कुकर जिसमे भी आपको इसको बना थोड़े थोड़े स्कैप पर रखना है अब अपनी प्री हीटिट कढ़ाई में हम इस तरह से एक स्टैंड रख देंगे अगर आपके पास स्टैंड नहीं है तो आप इसकी जगह पर किसी डब्बे के धकन को भी प्लेस कर सकती है अपने इस धकन के ऊपर हम आपनी को किस की प्लेट को प्लेस कर देंगे और इसे अच्छे से ढखकर 20-22 मिनट के लिए बेक होने देंगे यहां पर गैस की फ्रेम रहेगी मीडियम तू लो यहां पर अभ्यान लखे कि बार बार आप इसका ठकन हटा कर को किस को चेक ना करें क्योंकि इस जो हीटिंग प्रोसेसर काम हो अब आपको देखने में लगेगा भी नहीं कि आपने घर पर बनाया है या मार्गेट से लिया है और यह को किस हमने बनाई थी अवन में तो अब घर पर इजिली अविलेबल बहुत ही बेसिक इंगीरियंट से जर्पट अवन या फिर गैस किसी में भी को किस बना सकती है अब आप भी मेरे बताय हुए टिप्स और ट्रिक्स के साथ किस रेसिपी को ट्राय कीजिए और अपने एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर करिए आज के लिए इतना ही मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ तब तक के लिए टेक के बाबाए